एक normal printer किसी भी इमेज या टेक्स्ट को कागज पर प्रिंट करता है, लेकिन 3D printer उसी चीज को बनाने की कैपेसिटी रखता है। कहने का मतलब 3D printer से हम जैसे चाहे ऑब्जेक्ट बना सकते हैं और यह कोई शॉकिंग बात नहीं है कि आने वाले कुछ टाइम में 3D printer का मार्केट इतना डेवलप हो जाएगा कि वह बिल्डिंग्स भी बनाने लग जाएंगे। 3D printer की वर्किंग को तो हम 3D animation से समझेंगे ही, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट 3D printer से रिलेटेड कुछ आइडिया मैं आपको देने वाला हूं जिनकी हेल्प से आप अच्छा बिजनेस सेटअप भी कर सकते हो। 3D printer में एक नोजल होता है जिसका डायामीटर 0.2 mm या इससे ज़्यादा भी हो सकता है। जितना नोजल का डायामीटर कम होगा, ऑब्जेक्ट उतने ही शानदार और क्लियर क्वालिटी के बनेंगे। नोजल ब्रास या स्टेनलेस स्टील का बना होता है क्योंकि इस नोजल से प्लास्टिक सेमी लिक्विड फॉर्म में बाहर निकलती है, जिसका टेम्परेचर 200 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर 300 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच होता है। यह मेल्टेड प्लास्टिक ही किसी ऑब्जेक्ट को तैयार करती है, जिसको फिलामेंट भी बोल सकते हैं। यह फिलामेंट प्योर पॉलीमर का बना होता है जिसका मेल्टिंग टेम्परेचर कम होता है। फिलामेंट को पिघलाने के लिए नोजल के ऊपर हीट ब्लॉक लगा रहता है जिसके अंदर थर्मोस्टेट लगा रहता है। यह थर्मोस्टेट इस हीट ब्लॉक को 200 से 300 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करता है और साइड में इसके टेम्परेचर को मेजर करने के लिए थर्मोकपल भी लगा रहता है और इतना हाई टेम्परेचर फिलामेंट को आसानी से पिघला देता है। हीट ब्लॉक में एक तरफ नोजल को और ऊपर की तरफ हीट ब्रेक को टाइटली फिक्स किया जाता है। यदि इनके बीच में हल्का सा भी गैप रह गया तो फिलामेंट कुछ इस तरीके से बाहर निकल जाएगा। हीट ब्रेक का बस सिंपल सा काम है, हीट ब्लॉक के टेम्परेचर को ऊपर ना जाने दिया जाए, इसलिए हीट ब्रेक के एक हिस्से पर हीट सिंक लगी रहती है। लेकिन फिर भी हीट थोड़ी बहुत ऊपर की तरफ चली जाती है और हीट सिंक धीरे धीरे गर्म होने लगती है, तो इसको कूल करने के लिए साइड में एक कूलिंग फैन लगा रहता है। कई बार ऐसा भी होता है कि printer लॉन्ग टाइम तक चलता है तो फिलामेंट हीट सिंक में ही पिघलने लग जाता है और हीट सिंक की दीवारों से चिपक जाता है। और जब हम printer को बंद करने के बाद काफ़ी टाइम बाद में ऑन करते हैं तो हीट सिंक की दीवारों पर चिपकी हुई प्लास्टिक सॉलिड हो जाती है और नए फिलामेंट को अंदर नहीं आने देती, जिसको हीट क्रीप बोलते हैं। उस कंडीशन में हमें हीट सिंक की क्लीनिंग करनी होती है। फिलामेंट को नोजल अपनी तरफ नहीं खींच सकता, इसलिए फिलामेंट को आगे फोर्स लगाने के लिए एक stepper motor लगी रहती है। यहाँ पर गियर डायरेक्ट मोटर से जुड़ा होता है और एक आइडल गियर होता है। जब इनके बीच से फिलामेंट निकलता है तो मोटर का फोर्स फिलामेंट पर लगता है और मोटर फिलामेंट को इस बंडल से निकालकर आगे बढ़ाता रहता है। इस मैकेनिज्म को extruder बोलते हैं। stepper motor घड़ी की तरह चलती है जिसका टॉर्क हाई होता है। यहाँ पर मोटर आपको सेम स्पीड में चलती हुई दिखाई दे रही है, जिसके पीछे रीजन है 3D printer में stepper motor का स्टेप एंगल 0.9 डिग्री होता है, जिसका सिंपल सा मतलब है मोटर का रोटर 0.9 डिग्री के छोटे छोटे स्टेप में रोटेट करता है।
और इतने छोटे स्टेप एंगल की वजह से मोटर कंटिन्यूअसली चलती दिखाई देती है। इस मोटर की कंट्रोलिंग बहुत शानदार होती है, जहां मोटर को रोकना होता है उससे आधा डिग्री ही आगे नहीं जाएगी, जिससे 3D printer में क्वालिटी आती है। रोबोटिक्स एप्लीकेशन में मोस्टली इसी मोटर को यूज किया जाता है। अब 3D printing करने से पहले जिस ऑब्जेक्ट को हमें प्रिंट करना है उसको 3D software की हेल्प से कंप्यूटर के अंदर बनाया जाता है। और 3D के सॉफ्टवेयर को हमने डिटेल से हमारे 3D animation के कोर्स में सिखाया है, तो एक बार आप कोर्स को जरूर से सीखना। जैसे आपने सॉफ्टवेयर की हेल्प से एक ग्लास बनाया, ग्लास की डायमेंशन, हाइट सब कुछ हम सॉफ्टवेयर में डिसाइड कर लेते हैं। उसके बाद फाइल को 3D printer के सिस्टम में लोड किया जाता है। 3D printer सबसे पहले फाइल को रीड करता है और नोजल को सेट करता है। जितनी भी मोटर है उनको रेडी करता है और प्लास्टिक मेल्ट करने के लिए हीट ब्लॉक को स्टार्ट कर देता है। 3D printer का यह बेड है जिस पर कोई भी ऑब्जेक्ट बनकर तैयार होता है। जो गर्म प्लास्टिक नोजल से निकलती है वह इसी के ऊपर आकर गिरती है, तो यह काफी गर्म हो जाती है, इसलिए इसको टच नहीं करना चाहिए हाथ से। इस बेड का कंट्रोल भी कंट्रोलर के पास में ही होता है, जो ओनली वाई एक्सिस में कुछ इस तरीके से मूव कर सकता है। बेड को मूव करवाने के लिए एक stepper motor होती है जिसको बेल्ट की हेल्प से बेड से कनेक्ट किया जाता है। बेड के ऊपर हेड यूनिट होती है जिसमें नोजल लगा रहता है। हेड यूनिट भी एक्स एक्सिस में अपना मूवमेंट कर सकती है और इसके मूवमेंट को एक अलग stepper motor कंट्रोल करती है जो एक बेल्ट की हेल्प से हेड यूनिट से कनेक्टेड रहती है। अब इस हेड यूनिट को जेड एक्सिस में अप डाउन करवाने के लिए एक और अलग stepper motor लगी रहती है यहाँ नीचे की तरफ, जिससे एक थ्रेडेड रोड को कनेक्ट किया जाता है। जब मोटर रोटेट करती है तो रोड पर लगे थ्रेड्स हेड यूनिट को जेड एक्सिस में अप डाउन करवाते हैं। और इंटरेस्टिंगली हमारा रियल वर्ल्ड जो हमें 3D में दिखाई देता है उसमें एक्स, वाई एंड जी तीन ही एक्सिस होते हैं और 3D printer का तीनों एक्सिस में पूरा कंट्रोल है, तो ये किसी भी ऑब्जेक्ट को जैसे इंसान बनाते हैं वैसे बनाने के लिए तैयार है। नोजल सिर्फ प्लास्टिक को पिघलाने के बाद बाहर भेजता है, बाकी जैसा हमारा ऑब्जेक्ट है उसके हिसाब से नोजल हेड को मूव करवाने का काम printer का कंट्रोलर करता है। नोजल हेड से प्लास्टिक कंटिन्यूअसली पिघलता रहता है और बाहर निकलता रहता है। तो सबसे पहले नोजल हेड जिस तरीके से हमारा ऑब्जेक्ट है वैसा बेड पर प्लास्टिक को लाइन बाय लाइन सेट करता है। जब एक लेयर बनकर तैयार हो जाती है तब हेड थोड़ा सा ऊपर उठता है और उसी लेयर के ऊपर फिर से प्लास्टिक को पिघलाकर लाइनों को ऐड करता जाएगा। इस तरीके से एक के ऊपर एक लेयर को सेट किया जाता है और जब तक हमारा ऑब्जेक्ट बनकर तैयार नहीं हो जाता तब तक यही प्रोसेस चलती रहती है। इस टाइप की प्रिंटिंग को additive printing बोला जाता है, जिसमें एक के ऊपर एक लेयर को ऐड किया जाता है और इस टेक्निक को फ्यूज्ड deposition modelling बोला जाता है। यदि आपके दिमाग में थोड़ी हलचल हुई हो तो एक क्वेश्चन आपके दिमाग में जरूर आना चाहिए कि extruder मोटर इतनी दूर से फिलामेंट पर फोर्स लगाएगी तो क्या फोर्स सही से लग पाएगा? मेरे ख्याल से बिल्कुल भी नहीं। इसलिए extruder से हेड यूनिट तक एक ट्यूब को कनेक्ट किया जाता है जो फिलामेंट पर आ रहे प्रेशर को हेड यूनिट तक पहुंचाने का काम करती है। अब ऐसा भी किया जा सकता है कि extruder को हेड यूनिट के ऊपर ही सेट कर दिया जाए, लेकिन इससे एक प्रॉब्लम आती है, हेड यूनिट हेवी हो जाएगा जिसकी वजह से वह अपना मूवमेंट एक्यूरेटली नहीं कर पाएगा और हमारा फाइनल आउटपुट खराब भी हो सकता है। इन printer की सबसे बड़ी खास बात है कि जब कोई मॉडल बन जाता है तो उसमें waste material ऑलमोस्ट जीरो होता है और इनकी हाई एफिशिएंसी होती है। ऑब्जेक्ट को हम पहले ही 3D के सॉफ्टवेयर में बनाकर अच्छे से देख लेते हैं कि उसमें कोई मिस्टेक तो नहीं है। 2022 तक 3D printer का मार्केट शेयर ऑलमोस्ट 16 बिलियन के अराउंड था, लेकिन कुछ रिसर्च से पता चला कि 2030 तक इसका मार्केट 105 बिलियन तक हो जाएगा, जिसका मतलब समझते हो इस सेक्टर में जबरदस्त फ्यूचर हो सकता है। आने वाले टाइम में एरोस्पेस सेक्टर में एयरक्राफ्ट के पार्ट्स को 3D printer से बनाए जाएंगे, बिल्डिंग्स और ब्रिज भी 3D printer से बनने लग जाएगी, जिसके छोटे एग्जाम्पल आज भी हमें दिखाई देते हैं। मेडिकल सेक्टर में 3D printing के कई एप्लीकेशन सामने आए हैं। डेंटल फील्ड में डेंटल क्राउन को पेशेंट के हिसाब से बनाकर सेट किया जाता है। प्रोस्थेटिक इक्विपमेंट 3D printer से बनाए जाएंगे अकॉर्डिंग टू पेशेंट नीड। लेकिन 3D printer को ऑपरेट करने के लिए आपको 3D में ऑब्जेक्ट कैसे बनाए जाते हैं वह भी आना चाहिए। इसलिए हमने 3D animation का बेहतरीन कोर्स डिजाइन किया है, जिसमें हमने मॉडल्स बनाने के अलावा भी एनिमेशन कैसे करते हैं वह सब भी डिटेल में सिखाया है। वैसे 3D animation के फील्ड में भी बहुत शानदार स्कोप है, लेकिन 3D printer आपको एक एडिशनल ऑप्शन मिल जाता है जहां फ्यूचर जबरदस्त होने वाला है। छोटे 3D printer 30 से चालीस हजार के आते हैं, जिनको आप अपने घर पे ही छोटे गियर, टॉयज, मोबाइल कवर, इसके अलावा ढेरों चीजें बनाकर अपने करियर को स्टार्ट कर सकते हो। कोर्स की डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। हमारी 3D community में आपका मोस्ट welcome है। चैनल पर विजिट करके आप और भी अच्छे वीडियोस देख सकते हो। Thank you.